Hello students, welcome to Narayana the live e learning platform. बच्चों, मेरा नाम भरत सिंह राघव है, मैं फिजिक्स पढ़ाता हूं और मैं आज आपको फिजिक्स का chapter rest and motion start करने जा रहा हूं और हम इसको दूसरे नाम से जानते हैं मोशन इन स्ट्रेट लाइन। तो बच्चों, हम यहाँ पर देखेंगे क्या मोशन इन स्ट्रेट लाइंस। जैसा कि आप लोग जानते हो, आप डेली लाइफ में ये एक्सपीरियंस करते हो कि मोशन इन स्ट्रेट लाइन का मतलब ये है कि जब भी कोई भी बॉडी, कोई भी पार्टिकल जिसको भी हम कंसिडर कर रहे हैं, कार है, स्कूटर है, बाइक है, कुछ भी है, वो अगर एक रोड पर एक पर्टिकुलर पाथ को फॉलो करती हैं, एक पर्टिकुलर डायरेक्शंस को फॉलो करती हैं, उस मोशन को हम बोलते हैं मोशन इन स्ट्रेट लाइन। बच्चों, मैं इस स्लाइड के थ्रू आपको यहाँ पे पीपीटी के थ्रू आपको बहुत सारे इसके एग्जांपल्स, बहुत सारी एनिमेशंस, उनके थ्रू मैं आपको मोशन इन स्ट्रेट लाइंस के अंदर बाकी रिमेनिंग कंसेप्ट भी आपको सिखाऊंगा। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि फिजिक्स आपकी एक ऑब्जर्वेशन सब्जेक्ट है और हम चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं। हम चीज़ों को ये देखते हैं कि आखिर हमारे सराउंडिंग में, हमारे आजू बाजू में, इधर उधर क्या हो रहा है, और उस एक्टिविटी को जब हम बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करते हैं तो वही आपकी क्या होती है, फिजिक्स होती है। जैसे कि बच्चों, मैंने यहाँ पे देखा मोशन इन स्ट्रेट लाइन के अंदर, यहाँ पे हम लोग कंसिडर कर रहे हैं इंट्रोडक्शंस के अंदर कि आपके पास में ये कोई कार है और ये कार आपकी रोड पर है, ठीक है, ये आपकी ब्लैक पट्टी के अंदर ये रोड बना हुआ है और ये आपकी रेड कलर की कार है। और इस रेड कलर की कार को अगर आप ऑब्जर्व करो तो आपको ये दिखेगी इसका मोशन किस तरह का है। जैसे कि हम लोग देखें यहाँ पर एक पॉइंट से अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे कार आपकी बार-बार आपको दिख रही है कि मैं आप पे बैक करके लेके गया और आगे भी लेके गया, तो हमने देखा क्या कि इस कार का मोशन यहाँ पर दिख रहा है कि ये एक स्ट्रेट लाइन में, एक सीधी लाइन में, एक बिल्कुल सीधी लाइन के अंदर क्या कर रहा है, इसका मोशन ऑब्जर्व किया जा रहा है। यानी कि कोई भी बच्चा आप में से जो भी आप लोग देख रहे हो मेरे को, आप देख रहे हो क्या कि ये कार आपको सभी को दिख रही होगी, ऑब्जर्व हो रही होगी कि ये स्ट्रेट लाइन में जा रही है। तो इसको हम डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर से, डिफरेंट डिफरेंट एनिमेशन से और डिफरेंट डिफरेंट थ्योरी से हम इसको आगे देखेंगे अपनी स्लाइड्स के अंदर। अगर बच्चों आप इसको देखो, सबसे पहले तो हम फिजिक्स के अंदर ये देखना चाहते हैं कि आपका जो मोशन है आप कंसीडर करते हो फिजिक्स के अंदर। बहुत सी जगह बच्चों हम लोग करते हैं, टीचर्स बोलते हैं कि बच्चों सपोज करो कि एक पार्टिकल है, ठीक है, या सपोज करो एक बॉडी है। तो हम सबसे पहले ये डिफरेंस क्रिएट करते हैं कि क्या पार्टिकल होता है और क्या आपकी बॉडी होती है, यानी कि किसको हम बोलें कि एक पार्टिकल है और किसको हम बोलें कि एक बॉडी है। तो जैसे हम बच्चों पार्टिकल्स के बारे में अगर देखें तो एक पार्टिकल जो होता है वो क्या होता है, कोई ऑब्जेक्ट होता है जिसका डायमेंशन बहुत ही छोटा होता है। यानी कि अगर हम किसी बॉडी को, किसी भी ऑब्जर्वेशंस को अगर हम देखें, किसी भी स्ट्रक्चर को अगर हम देखें जो आपके आजू बाजू में, सराउंडिंग में इधर उधर ऑब्जर्व करते हैं आप, तो उसको अगर आप देखें तो वो उसका डायमेंशन बहुत छोटा, जिस चीज़ का, जिस स्ट्रक्चर का डायमेंशन बहुत छोटा होता है, आपकी आंखों से देखने से लगे कि इसका डायमेंशन बहुत छोटा है, तो उसको हम किसकी तरह ट्रीट करते हैं, पार्टिकल की तरह। जैसे कि बच्चों फिजिक्स के अंदर मैंने यहाँ पे एनिमेशंस के थ्रू आपको दिखाया है क्या कि पार्टिकल्स का जो डायमेंशन है वो आपका बहुत नेग्लिजिबल है, बहुत छोटा है। ये पार्टिकल आपको वर्ड्स जो क्लियर कर रहा है, कैसे वर्ड क्लियर होगा ये कि पार्टिकल्स जब क्लियर होगा कि नेग्लिजिबल हमारा डायमेंशन होगा, ठीक है। मैं आपको साथ में यानी कि यहाँ पे आपको ये क्लियर करूँ तो इसका डायमेंशन पार्टिकल का कैसा होना चाहिए, नेग्लिजिबल। जहाँ पर आपका पार्टिकल का डायमेंशन बहुत छोटा होगा उसको हम बोलते हैं बच्चों क्या, पार्टिकल। यानी कि कोई भी ऑब्जर्वेशन अगर हम करते हैं तो बहुत छोटे से स्मॉल पोर्शन को अगर हम ऑब्जर्व करें तो वहाँ पर आपका क्या होता है बच्चों, वो पार्टिकल होता है। जैसे कि यहाँ पे देखें, what is a rigid body, what is a rigid body, rigid body क्या है। मान लो आप कोई कि हाँ किसी बच्चे को हमने क्या किया, दो बच्चे हैं मेरे सामने, मैंने एक एग्जांपल लिया, सपोज करो एक एग्जांपल मैं कंसीडर करता हूँ यहाँ पे क्या कि आपके पास में दो बच्चे हैं, दो बच्चे स्टूडेंट्स को मैंने यहाँ पे बुलाया बोर्ड पर अपने पास में, और हमने क्या किया, उनको पनिश किया। जब पनिश किया उनको तो एक बच्चे को क्या देख रहे हैं हम, आंखों में से आंसू आने लगे, मम्मी पापा इस तरह से करने लगा। पर दूसरा बच्चा क्या करा, उसको पनिश करने के बाद में तब भी हंसता हुआ मस्त एकदम रह रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक बच्चा आपका कठोर है, टाइट है, वो उसका स्ट्रॉन्ग नेचर है, यानी कि उस पर हमने फोर्स अप्लाई किए, बहुत सारे प्रेशर अप्लाई किए, बहुत सारा टॉर्चर किया, पर उसने अपनी जो नॉर्मलिटी थी उसको उसने चेंज नहीं किया। पर दूसरे बच्चे ने क्या किया, अपनी नॉर्मलिटीज़ के, अपने, अम, अपने स्ट्रक्चर्स को, यानी कि उसने अपने सिम्टम्स को चेंज किया। तो इसका मतलब क्या हुआ, वो बच्चों आपका, अम, रिजिड स्टूडेंट्स नहीं है, यानी कि वो आपका फोर्स को महसूस नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ व्हाट इज रिजिड बॉडी। तो रिजिड बॉडी को अगर मैं ऑब्जर्व कराऊं तो रिजिड बॉडी का मतलब ये हुआ आपके पास में ये कोई मैंने बॉक्स बना दिया यहाँ पे। बच्चों मुझे लगता है क्या कि नारायणा के ई लाइव प्लेटफॉर्म सर आप लोग को ये ऑब्जर्वेशंस क्लियर हो गई होंगी, क्या आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो। ये मेरी बच्चों फर्स्ट क्लास थी आपके सामने और मैंने इस फर्स्ट क्लास के थ्रू आपको इंट्रोडक्शंस दिए, बहुत सारी बातें बताई, बेसिक चीज़ें सिखाई। बच्चों हम नेक्स्ट क्लास में जल्द ही आपको मिलने वाले हैं मोशन के बारे में देखने के लिए कि मोशंस कितने तरीके के होते हैं और मोशंस की क्या-क्या आपके टाइप्स होते हैं और उनको हम किस तरह से देखते हैं। यूनिफॉर्म मोशंस, आपके वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट, आपके डिस्टेंस, इन एक्टिविटीज़ को हम नेक्स्ट क्लास में देखते हैं। ठीक है बच्चों, बाय बच्चों, बाय।